नमस्का मैं हूँ नेहा सिंग और आपका स्वागत है हमारे इस खास स्पेशल चो में जिसका नाम है खबरे सोशल मीडिया से आजा मुस्लमेह से परिशित कराने जा रहे हैं जिसे शायद ही कोई मोधी प्रेमी सपने में भी सोचे हमारे इस स्टोरी का मकसद ही आखे खोलना है अभी जिपेन करता है कि आखे किसकी खुलेंगी मोधी प्रेमियों की या फिर मोधी विरोधियों की जी हां हम आपको ऐसे परिशित कराने जा रहे हैं जब नरेंद्र मोधी चुनाफ फार गए है या फिर उन्होंने इस्तिफा दे दिया है आप इस खबर को जी भर कर शेयर करें क्योंकि लोगों को पता होना चाहिए कि आखिर जह मोधी इस्तिफा देंगे उसके बाद देश आज Only News 24x7 अपने दर्शकों को दिखाना चाहता है कि यदी मोधी नहीं हुए तो क्या होगा हम आपके सामने कुछ प्रशने रखना चाहते हैं कि यदी मोधी नहीं हुए तो कैसे हालात बनेंगे क्या सब कुछ सही हो जाएगा जी हां सोचिए अगर श्री नरेंद्र मोधी 2019 का चुनाव हार जाएं तब क्या हो सकता है बहुत से लोग रात दिन यही दुआ करते हैं कि नरेंद्र मोधी 2019 का चुनाव हार जाएं मुझसे भी कई लोगों ने पूछा कि क्या होगा अगर मोधी 2019 का चुनाव हार जाएं तो मैंने जवाब दिया जादा कुछ नहीं बस यह देश अचानक से सहीशणू बन जाएगा। कपड़े पर GST हट जाएगी। सेना की हर खरीदी में मैडम का 50% कमिशन होगा। आमीर खान उनकी पत्नी और अंसारी जैसे लोगों को यह देश फिर से सुरक्षित नजर आने लगेगा। देश में उन लोगों को सरकार में महत्वपूर्पद मिलेगा जो खूनी, बलातकारी, ब्रहस्टरचारी होंगे। कश्मीर में फिर से अलगावादी और जिहादी ताकते मजबूत होंगी। पाकिस्तान एक बार फिर से अपना प्रोपेगंडा मजबूत करेगा। क्योंकि सरकार के लोग जो वहाँ मोदी जी को हटाने की भीक मांगने गए थे, वो पाकिस्तान की नमक हलाली करेंगे। लब जिहाद और हलाला संग तीन तलाख पूरी तरह से कानूनी बन जाएगा। ममता वेनरजी बंगाल को पूरी तरह से बांगला देशी मुसल्मानों के हाथ में देकर जन्नत के लिए प्रस्थान कर जाएंगी। एक ऐसा आदमी हमारा प्रधान मंत्री बनेगा जो पूरी दुनिया में मजब का पात्र बनेगा। जिसे लोग देहाती ओरत कहेंगे। रोबर्ट वाडरा पूरे हरियाना को खरीद लेगा। देश में एक से एक बड़े गोटाले होंगे जो पिछले सब्तर सालों के रिकोर्ड तोड़ देंगे। अवोड वापसी वाली गैंक के अवोड वापस दे दिये जाएंगे और कुछ को तो पदमशिरी भी मिलेगा। हर योजना में गांधी परिवार और नहरू का नाम होगा। न्यूस चैनल नए नए स्कैम की टी आरपी से भर जाएंगे। मोदी गुजरात वापस चले जाएंगे जहां उनकी जनता उनको फिर से गुजरात का सीम बना देगी क्योंकि उनको पता है कि मोदी जी ही उनका व पीछे पड़ जाएगी जैसे वो मोदी के पीछे पड़ी थी UPA सरकार के दोरान। हर साल इंदरा गांधी और राजीव गांधी के नाम पर दो योजनाय लोंच होंगी। नोर्थ इस्ट को पहले की तरह कभी केंदर से मदद नहीं मिलेगी। अरविंद केजरिवाल को बहुत देर हो चुकी होगी। और मोदी वो अपना बचा हुआ जीवन इस सुकून में बिताएंगे कि कम से कम मैंने कोशिश तो की थी। पर हिंदू इतना स्वार्थी और स्वाभिमान हीन हैं कि पैसे के लिए अपने देश तो क्या अपने जमीर को भी बेच देगा। इस क्या हाल हो जाएगा। ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप हमार साब बने रहिए और देखते रहिए और देखते रहिए और नियूस्टरी 417 सच की तहतक।